चींटी और कबूतर एक ही जगह पर रहते थे। एक दिन खाने की तलाश में चींटी तालाब के किनारे घूम रही थी। अचानक जोरों की हवा चलने लगी। तेज हवा का झोंका उसे तालाब के पानी में बहा ले गया। चींटी को ऐसा लगा जैसे वो आज मर ही जाएगी। अपनी पतली सी आवाज़ में उसने मदद के लिए चिल्लाना शुरू कर दिया, बचाओ मुझे, कोई मुझे पानी से बाहर निकालो। वहीं पास से कबूतर गुजर रहा था। उसने चींटी की आवाज़ सुन ली। वह इधर उधर देखने लगा, पर उसे चींटी कहीं नहीं दिखाई दी। चींटी ने दोबारा आवाज़ लगाई, बचाओ बचाओ, मैं पानी में डूब रहा हूँ। तभी कबूतर की नज़र चींटी पर पड़ी। कबूतर ने सोचा, मुझे इसकी मदद करनी चाहिए, पर कैसे? कबूतर को समझ में नहीं आ रहा था। कबूतर को अचानक एक तरकीब सूझी। उसने किनारे पे जाकर के एक पत्ता उठाया और आके चींटी के आगे डाल दिया। चींटी धीरे धीरे उस पत्ते के ऊपर चढ़ गई। पत्ते के ऊपर तैरते हुए चींटी आराम से तालाब के किनारे ज़मीन पर आ गई। कुछ दिनों के बाद एक दिन चींटी ने देखा कि एक शिकारी जाल बिछाकर कबूतर को पकड़ने की कोशिश कर रहा है। चींटी समझ गई कि कबूतर की जान खतरे में है और उसे तुरंत मदद चाहिए। चींटी जल्दी जल्दी शिकारी के पास पहुँची और अपना पूरा ताकत लगाकर उसने उसके पैर में काटा। दर्द के मारे छटपटाकर शिकारी ने जाल को वहीं ज़मीन पर छोड़ दिया। मौका पाकर कबूतर जाल से निकला और आसमान में उड़ गया। आसमान में उड़ते हुए कबूतर ने चींटी की ओर हाथ हिलाकर उसे धन्यवाद दिया। चींटी ने भी खुशी से अपना हाथ हिलाया। इसके बाद से वे दोनों पक्के दोस्त बन गए। उन दोनों की समझ में ये बात आ गई थी कि सच्चा दोस्त वही है जो समय पे काम आता है। Thanks for watching.